क्या आपको पता है free fire में बहुत से रेयर बंडल है, लेकिन criminal bundles, hip hop bundle and first light pass काफी ज्यादा रेयर है।
आप
सबको ये तो पता है कि ये बंडल्स रेयर है, लेकिन ये बंडल्स रेयर कैसे हुए क्या आपको पता है? ये बंडल रेयर है, वो बंडल रेयर है, लेकिन वो बंडल रेयर होते कैसे हैं ये बात किसी को नहीं पता है। Don't worry, मैं हूं ना। आज के वीडियो हम लोग ऐसे कमाल के और Intresting facts के बारे में जानेंगे, जिन फैक्ट्स को सुन के आपका रिएक्शन इस बच्चे की तरह होगा। सो इस वीडियो को जरूर से पूरा एंड तक देखना। एंड अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो भाई लोग तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके बाजू में बेल नोटिफिकेशन बेल है उस भी जरूर सेट कर देना, क्योंकि हम लोग free fire से रिलेटेड ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस इस चैनल पे लाते रहते हैं। तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना भाई लोग। अगर आप लोग चाहो तो मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।
और Fact
Number six, training room और क्लासिक गेम्स में आपको एक ऐसा पुतला देखने मिलता होगा गेम में। एडम का एक पुतला होता है कुछ इस टाइप का, आप लोग यहाँ देख सकते हो। ये अगर आप क्लासिक मैच खेलोगे तो वो क्लासिक मैच में रैंडमली कहीं भी मिल जाएगा।
हो
बट यहाँ पे एक चीज कॉमन है कि ये जो पुतला है वो हमेशा एम पी फाइव और एम सिक्सटी गन ही क्यों पकड़ा रहता है?
है।
Free fire ने इस पुतले के हाथ में एम सिक्सटी और एम पी फाइव गन ही क्यों पकड़ाई है? क्या आप लोगों को इसके पीछे का रीजन पता है? Free fire ने दो कॉम्बिनेशन के हिसाब से इसके हाथ में गन पकड़ाई है, एक एसएमजी कॉम्बिनेशन एंड एक एआर कॉम्बिनेशन। तो free fire में सबसे पहले एसएमजी गन आया था वो एम पी फाइव और यूएमपी था। और free fire के पास दो ऑप्शन थे, या तो यूएमपी को रखा जाए हाथ में या फिर एम पी फाइव। तो free fire ने एम पी फाइव को चूज किया, बस ऐसे रैंडमली चूज कर लिया कि हाँ एम पी फाइव रहेगा यूएमपी के बदले, बस इसके पीछे और कोई रीजन नहीं था। और एम सिक्सटी जो है वो एक ए आर गन है और ए आर गन में तीन से चार गन लॉन्च हुई थी, A K, SCAR, M four A one and M sixty. A K, SCAR और एम फोर ए वन ये तीनों बहुत ज़्यादा कॉमन गन है। इसमें आप मजल लगा सकते हो, इसमें आप साइलेंसर लगा सकते हो, इसमें आप फॉरग्रिप लगा सकते हो, इसमें आप मैगजीन भी लगा सकते हो। बट एम सिक्सटी इकलौती ऐसी गन है जिसमें आप सिर्फ और सिर्फ स्कोप ही लगा सकते हो। और ये चीज काफी ज्यादा यूनिक लगी free fire को, सच में यूनिक भी है ये। ए के, स्कार और एम फोर ए वन सिमिलर ही थे, इसलिए free fire ने एम सिक्सटी को लगा दिया क्योंकि ये यूनिक गन थी। और अभी तक उस पुतले के हाथ में वही गन होती है।
है।
ट्रेनिंग में पहले से पुतला खड़ा होता है, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ जिसे आप ऐसे फेंक के लगाते हो ग्रेनेड टाइप, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। और क्या आपको Intresting फैक्ट पता था? मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से जरूर बताना। फैक्ट नंबर फाइव, स्कार की एक बहुत ही रेयर गन स्किन थी पहले के टाइम पे, वो है टाइटन स्कार। लेकिन आज से कुछ छह महीने या फिर चार महीने पहले टाइटन स्कार रिटर्न में आके चली गई। बट उसमें आप लोगों ने पता नहीं नोटिस किया या नहीं, लेकिन मैंने एक चीज जरूर नोटिस की। अभी जो रिटर्न में आया था छह महीने पहले, उसमें टॉप वाला स्कार था वो ये वाला था, ये कुछ ब्लैक ब्लू और पता नहीं किस टाइप का कलर है इसका, आप अच्छे से देखो ये वाला था। इसके एट्रीब्यूट है double rate of fire single damage, अच्छे से सुनना, double rate of fire single damage. लेकिन जब आज से दो साल पहले टाइटन स्कार का इंक्यूबेटर आया था, उसमें टॉप वाला स्कार ये वाला नहीं था जो आप अभी देख रहे हो, बल्कि ये ग्रीन वाला था। हाँ, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना एंड प्रूफ के नाते आप लोग बैकग्राउंड में देख ही सकते हो। बट अब यहाँ सवाल ये आता है कि free fire ने ऐसे चेंजेस क्यों किए? पहले वो वाले जब इंक्यूबेटर आया था पुराना वाला तो उसमें टॉप वाला कोई और गन था, अभी कुछ और गन है। ग्रीन वाले का एट्रीब्यूट क्या है? कुछ ऐसा है, और ये मेन एट्रीब्यूट नहीं होती है किसी भी गन की। मेन एट्रीब्यूट और सबसे डेडली एट्रीब्यूट होती है वो है double rate of fire single damage, जो कि इस वाले स्कार में थी। लेकिन जब पुराने टाइम आया था वो स्कार, तब वो सेकंड नंबर पे था। फिर गरेना ने सोचा यार इसका एट्रीब्यूट तो बहुत डेंजर है एंड डेडली भी है, सेकंड नंबर पे नहीं रखा जा सकता, इसे फर्स्ट नंबर पे रखना होगा। एंड फिर गरेना ने उसे फर्स्ट नंबर पे ही रखा। और आप लोग कभी एक चीज नोटिस करना कि कभी भी इंक्यूबेटर जो रहते हैं उसका टॉप वाला जो इंक्यूबेटर रहेगा उसमें सेम एट्रीब्यूट रहेगा, single damage double rate of fire. Single damage double rate of fire सबसे डेडली एट्रीब्यूट है एंड सबसे बेस्ट एट्रीब्यूट भी है, चाहे आप शॉर्ट रेंज की बात करो या फिर लॉन्ग रेंज की। फैक्ट नंबर फोर, सभी इलाइट पासेस के कुछ ना कुछ थीम होते हैं, किसी का समुराई होता है, किसी का निंजा होता है, किसी का कुछ और होता है, और HIP HOP जैसे अलग अलग चीज भी होते हैं जिसे आप देख के समझ जाओगे या फिर आपके माइंड में अंदाजा लग जाएगा कि हाँ ये जो इलाइट पासेस है वो कुछ इस टाइप के थीम पे बेस्ड है। लेकिन ये जो रैम्पेज इलाइट पास होते हैं, क्या आपको पता है ये किस बेसिस पे इलाइट पासेस होते हैं? मतलब रैम्पेज को देख के कुछ समझ आता ही नहीं कि ये कौन से थीम पे बेस्ड है। रैम्पेज का मतलब होता है डिस्ट्रक्शन, गुस्से से हम तोड़ फोड़ कर देते कोई चीज को पूरा तोड़ फाड़ के उसका वीरान जगह बना देते हैं, उसे कहते हैं रैम्पेज, गुस्से से तबाही करना, it means rampage. 2019 में जुलाई मंथ में रैम्पेज वन आया था, देन उसके बाद 2020 जुलाई मंथ में रैम्पेज 2.0 आया था एंड 2021 में रैम्पेज 3.0 आने वाला है। अभी जुलाई आएगा अगले के अगले मंथ, वो होगा रैम्पेज 3.0, मतलब तीसरा रैम्पेज। मतलब आप ये भी कह सकते हो कि जून या फिर जुलाई में रैम्पेज आता ही है हमारे free fire गेम में। और अगर आप लोग रैम्पेज का थीम देखोगे, इलाइट पास का ट्रेलर वगैरह देखोगे या फिर उसका पोस्टर वगैरह देखोगे तो आपको एक चीज नजर आएगी कि यहाँ सब डिस्ट्रक्ट हो चुका है, तबाह हो चुका है जगह, और कुछ इस टाइप का डिस्ट्रक्शन टाइप आपको उसका थीम या फिर पोस्टर देखने मिलेगा। रैम्पेज के तो लॉबी में भी देखो ना कैसा टाइप का अजीब सा आया था जब रैम्पेज 2.0 free fire आया था, लॉबी को ही एकदम अजीब बना दिया गया था डिस्ट्रक्शन वाला। भाई अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करना भाई लोग, एंड अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हो भाई लोग तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके बाजू में बेल नोटिफिकेशन बेल है उस ऑल पे जरूर सेट कर देना, क्योंकि हम लोग free fire से रिलेटेड ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस इस चैनल पे लाते रहते हैं, तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना भाई लोग। फैक्ट नंबर थ्री, अगर मैं आपसे कहूँ कि हमारे गेम में जो एयर ड्रॉप्स होते हैं उनकी कुछ खास वैल्यू नहीं होती है, तो क्या आप लोग मेरी बात का विश्वास करोगे? मतलब अगर कोई बंदा एयर ड्रॉप देखता है तो उसके मन में ये आता है अरे एयर ड्रॉप ही तो है, हटाओ ना। लेकिन एक रियल बैटल ग्राउंड गेम में एयर ड्रॉप सबसे महत्वपूर्ण होता है, सबसे इंपॉर्टेंट होता है। बट free fire में ऐसा नहीं है, क्योंकि free fire में बाउंटी होता है, free fire में वेंडिंग मशीन है, free fire में एयरशिप तक है, जिसका काम सिमिलरली एयर ड्रॉप जैसा ही होता है। तो अगर एक जैसे चीज ही दो हो जाएगी तो किसी एक चीज की वैल्यू नहीं रहेगी। उसी तरीके से एयर ड्रॉप की भी हमारे गेम में वैल्यू नहीं है, लेकिन अगर कोई दूसरे बैटल ग्राउंड गेम की बात करें तो उसमें एयर ड्रॉप की वैल्यू बहुत ज्यादा होती है। क्या आप लोगों ने इस चीज पे कभी नोटिस किया था? मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से जरूर बताना। फैक्ट नंबर टू, जब आप क्लैश स्क्वाड खेलते हो तो आपका जो टीम होता है उसका नाम हमेशा वॉर ब्रिंगर्स ही क्यों होता है और सामने वाले टीम का हॉलर्स ही क्यों होता है? क्या आपने कभी सोचा इस बारे में कि हमारे टीम का नाम भी कभी हॉलर्स होना चाहिए ना?
लेकिन हमारा हमेशा वॉर ब्रिंगर्स ही क्यों होता है?
उससे
इससे पहले आप लोगों को इन दोनों वर्ड्स का मतलब समझना होगा। वॉर ब्रिंगर्स मतलब होता है अच्छे लोग एंड हॉलर्स मतलब होता है बुरे लोग। और अगर आपको काउबॉय के बारे में पता होगा, अगर आपने कभी डोरेमोन देखा है तो आपको काउबॉयज के बारे में पता होगा। ये एक ऐसे लोग होते हैं जो कि सिटी के रक्षा करते हैं एंड फिर ये बुरे लोगों से फाइट करते हैं। वॉर ब्रिंगर्स होते हैं अच्छे लोग एंड हॉलर्स होते हैं बुरे लोग।
हैं। इंसान
इंसान हमेशा अपने बारे में ही अच्छा सोचता है, चाहे वो गलत हो या ना हो, लेकिन हमेशा वो सोचता है कि वही सही है। इसलिए Free fire कभी भी सीएस में जो टीम्स होते हैं उसका नेम चेंज नहीं करता, क्योंकि Free fire भी ये मानता है कि आप अच्छे हो और सामने वाले बुरे, और सामने वालों के लिए वो अच्छे हैं और आप बुरे। इसलिए कभी भी आप लोग हमेशा वॉर ब्रिंगर्स ही रहते हो एंड जो सामने वाली टीम होती है वो हॉलर्स होती है। इसलिए आप कभी भी हॉलर्स नहीं बन सकते एंड सामने वाली टीम आपकी वॉर ब्रिंगर्स नहीं बन सकती। ये थोड़ा कंफ्यूजिंग था लेकिन इंटरेस्टिंग था। इंटरेस्टिंग था या नहीं मुझे कमेंट में जरूर से बताना। फैक्ट नंबर वन, कभी ना कभी आपके माइंड में ये सवाल तो आया होगा, first elite pass, second elite pass and ये Criminal Bundles इतने ज्यादा रेयर कैसे हो गए, इतने ज्यादा डिमांडिंग कैसे हो गए? अब ये यूं ही बैठे बैठे ही तो रेयर नहीं हो गए, ऐसे ही थोड़ा ना हो गए, उसके लिए भी कुछ करना पड़ा होगा ना।
गए।
जब क्रिमिनल इंक्यूबेटर आया था हमारे गेम में तब वो रेयर नहीं था, उसके कुछ समय बाद रेयर हुआ।
ना।
जब इलाइट पास आया था फर्स्ट इलाइट पास तब वो रेयर नहीं था, उसके कुछ समय बाद रेयर हुआ। सेकंड इलाइट पास का भी सेम सीन है, जब वो आया था तब रेयर नहीं था लेकिन कुछ समय बाद जाके रेयर हुआ। कैसे? इसके मेनली तीन से चार रीजन है। सबसे पहला रीजन है कि बहुत कम लोगों के पास है ये, बहुत ही कम, पूरे भेड़ बकरी जैसे सबके पास नहीं है ये, बहुत कम लोगों के पास है। आप लोगों ने एक चीज नोटिस की होगी कि अगर वो आइटम हर एक बंदे के पास है तो उसकी कोई वैल्यू नहीं रहती है एंड वो रेयर भी नहीं होता, बट ये बंडल्स बहुत कम लोगों के पास है।
है।
सेकंड चीज, इस बंडल्स को पहले फेमस किया गया है यूट्यूबर्स के द्वारा। इमेजिन करो इन बंडल्स को अगर कोई यूट्यूबर्स पहनता नहीं तो क्या आप लोग कभी इन बंडल के बारे में जानते? अभी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको ये बंडल्स के बारे में पता ही नहीं था। कुछ समय पहले की बात है, लोगों को क्रिमिनल बंडल के बारे में पता नहीं था, और पता था तो उनको ये नहीं पता था कि ग्रीन क्रिमिनल फ्री में आया था। और तीसरी जो चीज है वो है इनकी यूनिक डिजाइन। SAKURA जैसा इलाइट पास और SAKURA का जो लुक है वैसा ही लाइट पास या फिर वैसा बंडल हमारे Free fire गेम में कोई नहीं है। Hip HOP बंडल का भी सेम है, वैसा ही लाइट पास या फिर वैसा सेम बंडल हमारे गेम में है ही नहीं। क्रिमिनल्स का तो आपको पता ही है, क्रिमिनल जैसे बंडल्स है वैसे तो कोई बंडल्स है ही नहीं हमारे गेम में। इनका यूनिक स्टाइल भी मैटर करता है कि ये रेयर है अभी तक से। अगर Free fire इनकी हूबहू जैसे वो दिखते हैं वैसी टाइप थोड़ा सा अगर बंडल्स निकाल दे तो उनकी रेयरिटी ऐसी खत्म हो जाएगी। अगर आपके माइंड में कभी ये चलता था कि ये बंडल इतने रेयर और इतने डिमांडिंग कैसे है, तो मैंने आपको उस क्वेश्चन का आंसर दे दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आए भाई लोग तो वीडियो को लाइक जरूर करना, क्योंकि आप लोग का लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है आगे और इस वीडियोस बनाने के लिए। एंड अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो भाई लोग तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके बाद में बेल नोटिफिकेशन बेल है उस ऑल पे जरूर सेट कर देना, क्योंकि हम लोग Free fire रिलेटेड ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस इस चैनल पे लाते रहते हैं। तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना भाई लोग। तो मिलते हैं और इस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye guys, love you and peace out, thanks for watching.